जी नमस्कार दोस्तों, आइए शुरू करते हैं हम स्थलखंड से। ये हमारा यूथ जो दस हज़ार प्लस प्रश्नों का एक संग्रह है tgtpgt साल पेपर का, उससे हम उसके स्थल मंडल से हम शुरुआत करते हैं। यहाँ पर कठिन और परीक्षा में बार बार आने वाले प्रश्न आपको मिलेंगे तथा महत्वपूर्ण प्रश्न जो पूरी किताब से हमें लगे उसका एक संग्रह हमने तैयार किया है, सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आइए पढ़ते हैं। भारत का धरातल पत्रक सर्वे ऑफ इंडिया तैयार करता है। एरी प्लस प्राट की परिकल्पना का समन्वय हेस्किनन महोदय ने दिया। समझते हैं एरी ने क्या कहा। एरी ने कहा कि घनत्व बराबर होता है, गहराई अलग अलग होती है, यानी कि किसी किसी स्थलखंड का घनत्व बराबर होता है या विभिन्न स्थलखंड का घनत्व बराबर होता है, लेकिन उनकी गहराई में अंतर होता है। यानी कि इन्हें एक संतुलन की संकल्पना जब दी जा रही थी, डटन महोदय संतुलन संकल्पना के बारे में सबसे पहले बताया, संतुलन शब्द भी दिया डटन महोदय ने। तो एरी ने बताया था कि घनत्व बराबर होता है, गहराई अलग अलग होती है। प्राट ने कहा घनत्व अलग अलग होता है, गहराई बराबर होती है। अर्थात प्राट ने कहा कि जो है ऊंचे भूभाग का घनत्व कम होता है तथा नीचे भूभाग का घनत्व अधिक होता है, ऐसा प्राट महोदय कहते हैं। प्राट महोदय ने क्षतिपूर्ति तल की भी अवधारणा दी थी। तो एरी और प्राट को एक में मिला करके इन दोनों का समन्वय प्रस्तुत किया हेस्किनन महोदय ने। अगला प्रश्न है मोहो कठोरता स्केल। एक प्रश्न पूछा बनता है अक्सर, मोहो कठोरता स्केल एक पैमाना है जिस पर चट्टानों की कठोरता की जांच होती है। तो मोहो कठोरता स्केल एक टैल्क, एक टैल्क जो है एक खनिज है जिसका कठोरता स्थल एक होता है, यानी कि कम होता है, और सबसे ज़्यादा कठोर हीरा होता है, इसका दस होता है। तो आप इसे ट्रिक से याद करिएगा कि हीरा यानी कि जो दस में दस मार्क्स पा जाए वो हीरा ही होता है। अगर दस का पूर्णांक अक्सर बनाते हैं, दस में से दस जो मार्क्स पा जाए वो हीरा ही होता है। तो हीरे का दस। कोरंडम, कोरंडम रन, इसमें नौ आ रहा है तो इसको नौ, नौ रन। तो इस तरीके से आप याद कर लीजिए कि यहाँ पे थोड़ा सा शब्द जो है सिमिलर बोलने से लग रहे हैं। तो कोरंडम नौ। टोपाज, टोपाज का जो है कठोरता स्केल पर आठ होता है। तो टोपाज को याद कैसे करेंगे, एक ब्लेड बचपन में हम लाते थे, टोपाज नाम से आता था ब्लेड, उसमें बीच में ऐसे कटिंग रहती थी, दो जीरो बने रहते थे, उसको मिला दिया जाता था, ऐसे ऐसे कटिंग रहती थी। तो ये जीरो ऐसे ब्लेड दोनों को ऐसे तोड़ा जाता था, दोनों को ऐसे तोड़ा जाता था करके, तो यहीं से टूटते थे। तो ये जीरो जीरो मिला दोगे आठ बन जाएगा। तो टोपाज मीन्स आठ या टोपाज आठ, ये शब्द भी थोड़ा सा सेम लग रहे हैं। क्वार्टज, क्वार्टज मतलब सात, ठीक है। क्वार्टज मतलब क्वार्टर, इसे मान लीजिए क्वार्टर यानी दारू अगर कोई पी लेता है तो उसको सात सात समुद्र पार भी करना बड़ा आसान उसको लग जाता है, यानी कि सात समुद्र पार करना सबसे कठिन काम माना जाता है, वो भी उसके लिए आसान लग जाता है। तो क्वार्टज अर्थात सेवन। आर्थोक्लॉज सिक्स, आर्थोक्लॉज का स्केल क्या है, सिक्स है, क्लॉज सिक्स। फिर एपेटाइट फाइव, इसको मिलाने के लिए पूछ लिया जाता है, ऐसा भी पूछ लिया जाता है। तो फिर पृथ्वी के कोर का तापमान कितना है, पचपन सौ सेल्सियस है। पृथ्वी के कोर का तापमान ध्यान दीजिएगा कि पचपन सौ सेल्सियस है। पृथ्वी की कोर कौन सी है, ये ये पृथ्वी की कोर है, ठीक है। उनतीस सौ से लेकर के तिरसठ सौ इकहत्तर किलोमीटर तक इसकी जो है कोर की गहराई होती है, ठीक है। बीच में ऊपरी कोर इक्यावन सौ पचास तक, उनतीस सौ से इक्यावन सौ पचास, इक्यावन सौ पचास से तिरसठ सौ इकहत्तर।
तो इसका घनत्व कितना होता है? इसका इस कोर का घनत्व होता है तेरह तेरह घनत्व होता है तथा इस पी पी की गति यहाँ पर बारह दशमलव छः होती है, यहाँ पर पी की गति बारह दशमलव छः होती है, पी की गति जो है बारह दशमलव छः होती है कोर में। अब भूपर्पटी की औसत मोटाई कितनी होती है? भूपर्पटी पर्पटी की औसत मोटाई तैंतीस किलोमीटर होती है, तैंतीस किलोमीटर होती है, याद रखिएगा। महाद्वीपीय भागों में भूपर्पटी की मोटाई चालीस किलोमीटर होती है, चालीस किलोमीटर मानी जाती है। तथा महासागरीय भागों के नीचे यानी कि सागरीय तली के नीचे महाद्वीप की मोटाई पाँच से दस किलोमीटर मात्र मानी जाती है। महाद्वीपीय भागों में चालीस किलोमीटर मानी जाती है या अधिकतम पचास मानी जाती है, चालीस मान लीजिए, चालीस औसत। महासागरीय तली के नीचे पाँच से दस किलोमीटर। अब सोएस महोदय, इनकी जो है पृथ्वी की जो बंटवारा की थी आंतरिक संरचना की, बड़ा महत्वपूर्ण माना जाता है। तो सोएस महोदय के अनुसार क्रस्ट का घनत्व यानी ऊपरी क्रस्ट का घनत्व, इसका घनत्व ऊपर जो सबसे ऊपरी परत है उसका घनत्व दो दशमलव नौ सोएस के अनुसार। लेकिन जो आधुनिक मत है, आधुनिक मत के अनुसार ऊपरी क्रस्ट को दो भागों में बांट दिया गया, ऊपरी क्रस्ट और निचली क्रस्ट। तो ऊपरी क्रस्ट का घनत्व आधुनिक मत के अनुसार दो दशमलव आठ और निचली क्रस्ट का घनत्व तीन होता है। ये भी याद रखिएगा। ऊपरी क्रस्ट जो है ग्रेनाइट से बना है, किससे बना है? ग्रेनाइट से बना है। ऊपरी क्रस्ट ग्रेनाइट से बना है और निचली क्रस्ट बेसाल्ट से बना है, बेसाल्ट से बना है। तो ऊपरी क्रस्ट का घनत्व दो दशमलव आठ होता है, अर्थात ग्रेनाइट का घनत्व दो दशमलव आठ होता है और बेसाल्ट का घनत्व तीन होता है, निचली क्रस्ट का घनत्व तीन होता है, यानी कि ग्रेनाइट का घनत्व कम होता है, बेसाल्ट का घनत्व अधिक होता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। आगे भूगणितीय एवं भूभौतिकीय अंतर्राष्ट्रीय संघ के अनुसार, ठीक है, भूतल भूपटल की औसत मोटाई, भूपटल यानी कि क्रस्ट की औसत मोटाई भूगणितीय एवं भूभौतिकीय अंतर्राष्ट्रीय संघ के अनुसार, तो भूगणितीय एवं भूभौतिकीय अंतर्राष्ट्रीय संघ के अनुसार भूपटल की औसत मोटाई तीस किलोमीटर होती है। नॉर्मल अगर कोई पूछे भूपर्पटी की औसत मोटाई तैंतीस किलोमीटर, लेकिन भूगणितीय एवं भूभौतिकीय अंतर्राष्ट्रीय संघ के अनुसार तीस किलोमीटर मानी जाएगी। अब अत्यधिक वलन से किसका निर्माण होता है? नैपे। नैपे क्या होता है? नैपे नैपे वह होता है जब परिवलन, जब परिवलन अत्यधिक हो जाता है, यानी कि जब परिवलन, जब एक वलन एक दूसरे वलन पर आकर जब जो है समांतर और क्षैतिज अवस्था में जब आकर एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाता है तो इसको परिवलन बोलते हैं। लेकिन चढ़ने के बाद ये और आगे टूट करके और आगे चला जाता है। जैसे कश्मीर की घाटी में जो है, कश्मीर की घाटी एक नैपे का उदाहरण है। तो नैपे जब वलन टूट करके जो है वो हज़ारों किलोमीटर दूर जाके उसकी चट्टानें चली जाती हैं तो उसको नैपे कहते हैं। तो नैपे का निर्माण होता है। विश्व स्थलाकृति का अधिकांश भाग नवजीवी महाकल्प का है। हाँ बिल्कुल, नवजीव महाकल्प का है, यानी कि विश्व स्थलाकृति का अधिकांश भाग नवजीव महाकल्प का है। अधिकांश स्थलाकृति का निर्माण नवजीव महाकल्प में ही हुआ। आगे है चट्टानों के प्रकार और उनकी विशेषताएं, ये टॉपिक इससे प्रश्न देखते हैं। अवसादी चट्टानें अंततः आग्नेय चट्टान अपक्षय से प्राप्त की जाती हैं। देखिए अवसादी चट्टानें जो हैं आग्नेय चट्टानों के अपक्षय से प्राप्त की जाती हैं, रूपांतरित चट्टानों के अपक्षय से भी प्राप्त की जाती हैं। देखिए चट्टानों के बनने का क्रम पूछा जाता है तो सबसे पहले आपकी आग्नेय बनती है, आग्नेय, उसके बाद बनती है अवसादी, रूपांतरित नहीं बनती, अवसादी बनती है, ठीक है। अवसादी के बाद जो है रूपांतरित बनती है, ये क्रम होता है रूपांतरित, ये क्रम गलत ना होना चाहिए। अगला प्रश्न, तनाव के कारण नीचे फेंके हुए खंड के सापेक्ष भूमि का एक खंड खंड एक ओर से ऊपर धकेला जाता है। देखिए प्रश्न कितना रिजिड टाइप का मतलब बना दिया गया है, बहुत ही आसान प्रश्न लेकिन बहुत रिजिड है इसका जो है प्रश्न का किए देखिए एक प्रकृति जो है प्रश्न के शब्द कितने कठिन रख दिए गए हैं। तनाव के कारण नीचे फेंके यानी कि नीचे फेंके हुए खंड के सापेक्ष भूमि का एक खंड ऊपर की ओर धकेला जाता है, इसी के सापेक्ष ऊपर की ओर धकेला जाता है, ऊपर धकेला गया, नीचे धकेला गया, धकेला जाता है, या ऊपर की ओर फेंका जाता है, यह प्रक्रिया कहलाती है। बिल्कुल ये सामान्य भ्रंश कहलाती है, यानी कि सामान्य भ्रंश कहलाती है। सामान्य भ्रंश की क्वालिटी यही है कि एक दूसरे से विपरीत दिशा में जाते हैं, नीचे धकेला जा रहा है ऊपर जा रहा है तो एक दूसरे से विपरीत जा रहा है। सामान्य भ्रंश में होता क्या है, विपरीत विपरीत गमन करता है स्थलखंड, ठीक है। अब ये ऊपर नीचे जाए या दाएं बाएं जाए, ठीक है, या दाएं बाएं भी जा सकता है, ठीक है, ऐसे भी जा सकता है। एक चीज़ और ध्यान दीजिए, एक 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 तो समान भ्रंश होता है, दूसरा होता है व्युत्क्रम भ्रंश। व्युत्क्रम भ्रंश, व्युत्क्रम भ्रंश और समान भ्रंश में अक्सर गलतियाँ होती हैं। व्युत्क्रम भ्रंश में क्या होता है, एक दूसरे के पास आते हैं, एक दूसरे की तरफ आते, तरफ खींच सकते हैं, ठीक है, यानी कि एक दूसरे के ऊपर चढ़ाई करने का प्रयास करते हैं, तो एक ऊपर चढ़ जाता है, एक नीचे चढ़ जाता है, तो ये व्युत्क्रम भ्रंश है। अब अगला देखिए बालू पत्थर। बालू पत्थर का रूपांतरित होता है तो क्या बनता है, क्वार्टजाइट, ठीक है, क्वार्टजाइट। फिर सेल का रूपांतरण होता है तो क्या बनता है, स्लेट। बालू पत्थर का क्वार्टजाइट, सेल का स्लेट में, फिर स्लेट का पुनः रूपांतरण होता है सिस्ट में, सिस्ट का पुनः रूपांतरण होता है कायलाइट में। याद रखिएगा, ये अक्सर भूल जाता है दिमाग से, जो हमने सभी को नहीं लिया यहाँ पे, जो जो भूलते हैं दिमाग से अक्सर जो है, तो स्लेट का सिस्ट में होता है, सिस्ट का पुनः रूपांतरण होता है कायलाइट में होता है। देखिए ग्रेनाइट, ग्रेनाइट एक आग्नेय चट्टान है, ठीक है। अब ग्रेनाइट का रूपांतरण पुनः होता है, रूपांतरित ग्रेनाइट का रूप होता है नीस, नीस, ग्रेनाइट नीस, ना नी, ना नी, तो इससे आप आ, समझ लीजिए ग्रेनाइट से नीस बनता है। बेसाल्ट से एम्फीबोलाइट, बेसाल्ट एम्फीबोलाइट, ठीक है, साल्ट बेसाल्ट, देखिए इसमें आ रहा है बेसाल्ट, साल्ट मतलब नमक, एम्फीबोलाइट, लाइट मतलब हल्का होता है, यानी कि नमक जो है बहुत हल्के हल्के मात्रा में खाया जाता है, तो बेसाल्ट का एम्फीबोलाइट में होता है रूपांतरण, ठीक है। बेसाल्ट आग्नेय चट्टान है, एम्फीबोलाइट रूपांतरित है, तो साल्ट जो है नमक को बहुत ही हल्की मात्रा में खाया जाता है लाइट में। तो ग्रेनाइट एक रवेदार होती है, बिल्कुल ग्रेनाइट आग्नेय चट्टानें रवेदार होती हैं, क्रिस्टलीय होती हैं, अक्रिस्टलीय भी होती हैं। क्रेटन शब्द, क्रेटन शब्द 1921 में कोबर महोदय ने दिया था। कोबर एक ऑस्ट्रेलियाई विद्वान थे, उन्नीस सौ इक्कीस में उन्होंने क्रेटन नामक शब्द दिया था। कांग्लोमरेंट, कांग्लोमरेंट याद रखिए, कांग्लोमरेंट एक अवसादी चट्टान है, ना कि जो है रूपांतरित चट्टान है। कांग्लोमरेंट, कांग्लोमरेंट मरेट या कांग्लोमेरेट लिखा है, एक अवसादी चट्टान है। चट्टानों का निर्माण क्रम, देखिए चट्टानों का निर्माण क्रम जो हो रहा है तो सबसे पहले होता है चट्टानों का निर्माण ऐसे होता है, यहाँ पे भी हमने बताया था, यानी कि लावा, लावा से आग्नेय चट्टान बनती है, आग्नेय से अवसादी बनती है, अवसादी से रूपांतरित कायांतरित या रूपांतरित बनती है। कठोर चट्टान से निर्मित खड़े ढाल वाला उच्च सपाट भाग, बिल्कुल कठोर चट्टान से निर्मित खड़े ढाल वाला उच्च सपाट भाग मेसा कहलाता है, स्पेनिश शब्द है, बिल्कुल मेसा कहलाता है। और दवात जैसी जो स्थलाकृति होती है उसे बूटी कहते हैं।
शुष्क प्रदेशों से प्राप्त होने वाला, हाँ बिल्कुल शुष्क प्रदेश में प्राप्त होता है, कठोर चट्टान से निर्मित खड़े ढाल वाला उच्च सपाट भाग शुष्क प्रदेशों में प्राप्त होता है मेसा। ग्रेनाइट के पत्थर, कीचड़ की गुफाएं, लावा की गुफाएं किस प्रकार की काष्ठ भूमि के उदाहरण हैं? स्यूडोकास्ट। देखिए ग्रेनाइट के पत्थर या कीचड़ की गुफाएं या लावा की गुफाएं किस प्रकार की काष्ठ भूमि के उदाहरण हैं? ये काष्ठ भूमि के उदाहरण होते हैं। ये स्यूडोकास्ट, स्यूडोकास्ट एक कास्ट का एक प्रकार है, इसी प्रकार के उदाहरण है ये। आग्नेय एवं कायांतरित शैलों में खनिजों की, देखिए आग्नेय एवं कायांतरित शैलों में क्या होता है? खनिजों की कम और अधिक मात्राओं को पर, परतें और तल कहते हैं। आग्नेय एवं कायांतरित शैलों में खनिजों की कम और अधिक मात्राओं को, यानी कि जब आग्नेय एवं रूपांतरित शैलों में खनिजों की कम मात्रा होगी तो कम को परतें कहते हैं, ठीक है, परत, हल्की सी परत, और जब अधिक मात्रा होगी तो उसे तल कहते हैं। बिल्कुल कोई चीज़ अगर कम है तो यानी कि परत में है, पतली सी परत में, और अधिक मात्रा में तो पूरा तल है, पूरा तल का निर्माण कर रहा है। तो रोड़ी बेहद अस्थिर और ढीले कोणीय ब्लॉक हैं, रोड़ी, ठीक है, रोड़ी पूछा जाता है अक्सर, अवसादी चट्टान है, ये बेहद अस्थिर और ढीले कोणीय ब्लॉक है। तो दिखाई नहीं दे रहा होगा, रोड़ी बेहद अस्थिर और इसमें इनमें ढी, ढीले कोणीय ब्लॉक हैं। देखिए इसके आगे ऊपरी विंध्यन क्रम, ऊपरी विंध्यन क्रम, विंध्यन क्रम विंध्याचल श्रेणी का निर्माण दो तीन कालों में है, तो ऊपरी विंध्यन क्रम के अंतर्गत भांडेर श्रेणी आती है और निचली विंध्यन क्रम के अंतर्गत जो है सेंगरी श्रेणी आती है, ठीक है, सेंगरी श्रेणी आती है, ऊपरी भांडेर श्रेणी और नीचे सेंगरी श्रेणी, ठीक है, सेंगरी श्रेणी आती है। तो कुडप्पा क्रम की, कुडप्पा क्रम की चट्टानें अक्सर पूछा जाता है, कुडप्पा क्रम की जो श्रेणियाँ हैं जो वो जो है कौन कौन सी पूछा जाता है अक्सर। तो देखिए नल्ला मलाई, नल्ला मलाई, ठीक है, ये नल्ला मलाई है आपका जो है आंध्र प्रदेश में, ठीक है। फिर चेयार श्रेणी है, पापाधानी श्रेणी है, नल्ला मलाई, चेयार श्रेणी, पापाधानी श्रेणी, ये कुडप्पा क्रम की चट्टानें हैं, ठीक है, कुडप्पा क्रम की चट्टानें हैं। और जानते हो धारवाड़, धारवाड़ होती है, एक धारवाड़ होती है, सबसे ज़्यादा क्या होता, होता, होता है इसमें <coughs> धारवाड़ में सबसे ज़्यादा खनिज पाए जाते हैं, खनिजों का भंडार है धारवाड़, धारवाड़ क्रम की चट्टानें, ठीक है। तो धारवाड़ क्रम की चट्टानें पूछा जाता है कि ये अवसादी है, आग्नेय है, रूपांतरित है, धारवाड़ अवसादी है, अवसादी है। धारवाड़ क्या हुई? आर्कियन से, ये आर्कियन के टूट फूट आर्कियन के चूर्णों से निर्माण होता है धारवाड़ का। फिर धारवाड़ से निर्माण होता है कुडप्पा का, ये क्रम भी पूछा जाता है इसे, कुडप्पा का। तो धारवाड़ चट्टानें मुख्यतः बनी है परतदार, ये यहाँ पे आ गया प्रश्न, परतदार चट्टानों से बनी है, अवसादी चट्टानों से बनी है। आर्कियन आदि युग में आर्कियन के जो टूट फूट थे, ठीक है, नाइस या शिष्ट शैलों के आच्छादन से प्राप्त अवसादों से आपकी धारवाड़ चट्टान बनी है। सेल का कायांतरित रूप क्या होता है? स्लेट होता है। सेल का कायांतरित रूप स्लेट होता है, ठीक है, यहाँ भी आपने ऊपर देखा था, सेल का कायांतरित रूप स्लेट होता है, ठीक है, और स्लेट का पुनः शिष्ट होता है। अख अ असखंडास्मी परत सेल, परतदार सेल को सेल कहते हैं। अ क्या है? असंखंडास्मी परतदार सेल को सेल कहते हैं, ठीक है। ये खंडों में नहीं होती, यानी कि ये, ये जो है परतदार सेल असंगठास्मी जो परतदार सेल है ये इसको सेल कहते हैं।
हमारा अगला पेज है, यहाँ से शुरू होता है। सांभर झील में नमक मिलता है क्योंकि, देखिए प्रश्न होता है सांभर झील में नमक मिलता है क्योंकि, क्योंकि यहाँ देखिए हमने यहाँ पर प्रश्न जो है, जो व्याख्या दी हुई है यूथ में, प्रश्नों की व्याख्या से भी हमने प्रश्न बनाने का प्रयास किया, व्याख्या से भी बनाया है, अधिक प्रश्न व्याख्या से भी हैं। सांभर झील में नमक मिलता है क्योंकि यहाँ एक झील है जिसका कोई बहिर्प्रवाह नहीं है। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ये झील है जिसका कोई बहिर्प्रवाह नहीं है। जस्ता दो तीन चार ऑप्शन दिए रहेंगे, सभी ऑप्शन इसमें आपको सही लगता है, लेकिन यही ऑप्शन सही होगा। यहाँ यह एक झील है जिसका कोई बहिर्प्रवाह नहीं है। जस्ता एवं सीसा आर्कियन चट्टानों से निर्मित हैं। जस्ता एवं सीसा आर्कियन चट्टानों से निर्मित हैं, ध्यान दीजिएगा, धारवाड़ से नहीं। जस्ता और सीसा ऐसा है जो, क्योंकि जस्ता और सीसा बनने में बहुत समय लगता है, ठीक है, तो ये आर्कियन, आर्कियन जस्ता सीसा। खनिज तेल संभावना, ठीक है, खनिज तेल की संभावना कहाँ होती है खनिज तेल प्राप्त होने की? देखिए कठोर चट्टान, कठोर चट्टान के बीच में छिद्रयुक्त परतदार चट्टान की उत्तल स्थिति। देखिए परतदार चट्टान की उत्तल स्थिति हो, स्थिति होनी चाहिए, ठीक है, इस प्रकार से उत्तल स्थिति होनी चाहिए। इस प्रकार से स्थिति होती है तो इसके बीच में जो खनिज तेल रहता है, ठीक है, ये कठोर चट्टान ऊपर की हो गई, ये कठोर चट्टान हो गई, बीच में परतदार चट्टान हो गई और उत्तल स्थिति में, ठीक है, छिद्रयुक्त। तो जो यहाँ पर जो है इसका यहाँ पर बोरिंग कर दी जाती है तो यहाँ से खनिज तेल निकलने लगता है, ठीक है, यहाँ से निकलने लगता है, यहाँ से यहाँ से प्रेशर पड़ता है तो ये अपने आप नीचे निकलने लगता है, ये भी होता है, बाकी मशीनों से निकाला जाता है। तो एक संभावना होती है, अधिक संभावना होती है उत्तल स्थिति में, अवतल में उत्तल स्थिति। अब तक का सबसे बड़ा हीरा, अब तक का सबसे बड़ा हीरा क्यू लियान, इसका कैरेट है इकतीस सौ छः कैरेट, दक्षिण अफ्रीका में पाया गया, क्यू लियान, ठीक है, क्यू लियान हीरा है, न कि भारत का जो कोहिनूर हीरा है वो नहीं है, क्यू लियान हीरा है। चूना पत्थर एक पारगम्य चट्टान है, बिल्कुल चूना पत्थर पारगम्य चट्टान है। शैल तथा बलुआ पत्थर पर तापीय अंतर नगण्य होता है, बिल्कुल शैल तथा बलुआ पत्थर पर तापीय अंतर नगण्य होता है। मरुस्थलीय भाग में कठोर चट्टान के सामान्य सतह से ऊंचे उठे टीले, बिल्कुल मरुस्थलीय भागों में कठोर चट्टान के सामान्य सतह से ऊंचे उठे टीले क्या कहलाते हैं, ध्रुवाभगिरी, इसी को इंसेलबर्ग भी कहते हैं। तो मरुस्थलीय प्रदेश में ध्रुवाभिगिरी या इंसेलबर्ग जो सामान्य सतह से ऊंचे उठे टीले होते हैं, यानी कि मरुस्थलीय जो अपरदन चक्र होता है वो उसका अंतिम रूप होता है ध्रुवाभिगिरी, इंसेलबर्ग उसका अंतिम रूप होता है, ठीक है। तो भूस्खलन, भूस्खलन के आधार, भूस्खलन होता क्या, देखिए आधार शैल या भूमिज मलबे के तुलनात्मक रूप से शुष्क पुंज, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए एक शब्द याद है, शुष्क पुंज को द्रुत अवगम्य संचलन गति। देखिए भूस्खलन में क्या होता है, जरूरी है कि जो मलबा हो शुष्क हो, ठीक है, आधार शैल या भूमिज मलबे के तुलनात्मक रूप से शुष्क पुंज को द्रुत अवगम्य संचलन या गति जब होती है तो वहाँ पर भूस्खलन होता है। ज्वालामुखी के धूल और राख सामग्री को क्या कहते हैं, देखिए हमने इसको बिल्कुल की वर्ड में लिखा है, बहुत ज़्यादा हम प्रश्न को विस्तार से नहीं लिख करके उसका उत्तर नहीं लिखे हैं, बहुत जल्दी में हम सिर्फ की की उसका एक होते नहीं, एक सिर्फ शब्दों की कुंजी हमने लिखा है, ठीक है, बुलेट रूप में लिखा, लिखा है। तो आप अगर ऐसे ही पढ़ेंगे तो आपको हो सकता है समझ में कम आए, तो हम बता रहे हैं, विस्तार से हम बता रहे हैं, बताने का प्रयास कर रहे हैं। ज्वालामुखी के धूल और राख सामग्री को, हाँ बिल्कुल ज्वालामुखी के धूल और राख सामग्री को पायरोक्लास्टिक कहा जाता है, ठीक है, पायरोक्लास्टिक के रूप में जाना जाता है ज्वालामुखी और धूल के धूल और राख सामग्री को, ठीक है, ज्वालामुखी से जो धूल और राख निकलती है उसको पायरोक्लास्टिक बोलते हैं।
स्ट्राम्बोली सिसिली द्वीप पर, ठीक है, स्ट्राम्बोली सिसिली द्वीप है। वल्केनियन लिपारी द्वीप पर है, ठीक है, वल्केनियन लिपारी द्वीप पर स्ट्राम्बोली, ठीक है, बोली देखो इसका ट्रिक देखिए, किसी की बोली सिसक सिसक कर निकलती है, कहते हैं नहीं सिसक सिसक के जिन बोला, तो किसी की बोली जो है सिसक सिसक कर निकलती है, तो स्ट्राम्बोली सिसिली द्वीप पर है। वल्केनियन, वल्केनियन लिपारी द्वीप पर है, ठीक है, वल्केनियन लिपारी द्वीप पर है। पीलियन मार्टिनिक द्वीप पर है, पीलियन मार्टिनिक द्वीप पर बहुत ही भयंकर ज्वालामुखी होती है। विसुवियस इटली, विसुवियस इटली में है, ये भी सक्रिय ज्वालामुखी है, ठीक है, सक्रिय है। स्ट्राम्बोली भी सक्रिय ही है, ठीक है, सक्रिय है, तो विसुवियस इटली में है। ऊपर पढ़ा लेते हैं। हाँ, यहाँ माउंट एटना भी सिसिली द्वीप पर है, तो स्ट्राम्बोली तथा माउंट एटना दोनों जो है सिसिली द्वीप पर है इटली में। निम्न में ज्वालामुखी क्रिया से संबंधित नहीं है। देखिए ज्वालामुखी से क्रिया से संबंधित नहीं है, लहर, लैपिली, टफ, आपको लगेगा कि इसमें से तो सभी हैं, कंफ्यूज हो जाओगे, यहाँ पर टालस भी लगेगा, लेकिन टालस नहीं है। टालस जो है हिमानी से संबंधित है। हिमानी का एक टालस निक्षेपण, हिमानी के निक्षेपण से निर्मित एक स्थलाकृति है, पर्वतों की तलहटी में निर्मित होती है टालस। और ये लहर जो है ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित है, लैपली भी उसी से, टब भी उसी से निकलने वाले पदार्थ हैं, ठीक है। लहरनुमा आकृति बनती है, फैकोलिथ बैकोलिथ जिसको बोलते हैं, ठीक है, ज्वालामुखी क्रिया से। तो ज्वालामुखी क्रिया, ज्वालामुखी और उनका भी वितरण थोड़ा सा इसके बारे में देखते हैं। ऊपर भी थोड़ा ज्वालामुखी के बारे में था ही। अब देखिए अम्ल प्रधान लावा, देखिए अम्ल प्रधान लावा पीले कलर का होता है, जो अम्ल प्रधान लावा होता है पीले कलर का होता है, ये भार में हल्का होता है, ठीक है, अम्ल प्रधान में भार में हल्का होता है, पीले रंग का होता है और अत्यधिक गाढ़ा होता है। अम्ल प्रधान जो है अत्यधिक गाढ़ा होता है तथा ऊंचे ताप पर पिघलता है। क्षार प्रधान लावा, ठीक है, क्षार प्रधान लावा में काला रंग का होता है, ठीक है, काला रंग का होता है, क्षार काला रंग का होता है, पतला द्रव होता है, ठीक है, पतला द्रव के रूप में तो सिलिका की कमी होती है, शीघ्र जमकर कठोर होता होता है। ये दोनों की विशेषताएं बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान दीजिएगा कि क्षार लावा जो है बहुत ही शीघ्र जमकर कठोर होता है, अम्ल जो है बहुत ऊंचे तापमान पर कठोर। देखिए जो चीज़ें गाढ़ी हैं, अब गाढ़ी है तो उसको गाढ़े गाढ़ेपन को पिघलाने के लिए ऊंचे तापमान की जरूरत होगी, तो ऊंचे तापमान पर जमकर ये पिघलेगा, ठीक है। अब जो अम्ल प्रधान लावा है ये पतला द्रव के रूप में, जब ये पतला है तो ये जो है पतला है तो जल्दी जो है गर्म भी हो जाता है और जल्दी जो है ठंडा भी हो जाता है, शीघ्र जमकर ठोस भी हो जाता है। इसमें सिलिका की कमी होती है इसीलिए ये जो है पतला होता है, और इसमें अम्ल में सिलिका की अधिकता होती है इसलिए ये गाढ़ा होता है। ज्वालामुखी शंकु पर पंख प्रवाह, ज्वालामुखी शंकु पर पंख प्रवाह या लावा प्रवाह को लहर कहा जाता है, ठीक है। ज्वालामुखी शंकु पर शंकु पर पंख प्रवाह या लावा प्रवाह को लहर कहा जाता है। ज्वालामुखी जो शंकु होता है, ठीक है, जैसे ज्वालामुखी शंकु ये है, ये है ज्वालामुखी शंकु, इसमें जो पंख यानी कि जब लावा का प्रवाह होता है इससे, तो इसी को लहर बोलते हैं। जब ये लावा निकलता है तो इसी को लहर बोलते हैं। ये बैकोलिथ फैकोलिथ एक अलग अलग बात है। ज्वालामुखी, लेकिन वो भी बैकोलिथ फैकोलिथ भी लावा लहर के रूप में ही जमता है, ठीक है, अपने अतिविनत के रूप में। तो ज्वालामुखी चट्टानों में पाया जाने वाला प्रमुख खनिज सल्फर है, ठीक है। ज्वालामुखी चट्टानों में पाया जाने वाला प्रमुख खनिज सल्फर है, लेकिन ज्वालामुखी चट्टानों में पाया जाने वाली प्रमुख गैस क्या है? गैस क्या है? एच टू जलवाष्प है, ठीक है, जलवाष्प या कह सकते हो H two O, H two O, ठीक है, पानी जिसे बोलते हो, सबसे ज़्यादा पाई जाती है, नब्बे परसेंट पाई जाती है गैस। और खनिज सल्फर। ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित झील है, बुलर है, पुलकट है, सांभर है, लोनार है, तो लोनार है, ठीक है, ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित लोनार है। लोनार को माना जाता है उल्कापिंडीय भी झील है, तो ज्वालामुखी भी माना जाता है।
माउंट ताल कहाँ है? देखिए फिलीपींस में माउंट ताल है। लुल ई लाको झील कहाँ है? लुल ई लाको, लुल ई लाको ज्वालामुखी कहाँ है? लुल ई लाको चिली में है, ठीक है, चिली, लुलई लाको चिली, माउंट ताल फिलीपींस, ठीक है, माउंट ताल फिलीपींस, लुलई लाको चिली में है, ठीक है। धन्यवाद। अब आ, अगले वीडियो में हम इसके बाद जो हमारा बच रहा है उसको हम देखेंगे। अगले वीडियो में ये स्थल मंडल आपका समाप्त हो जाएगा। यहाँ तक है, तीन पेज अभी है, ये अगले वीडियो में लगभग, नहीं तो दो वीडियो में ये समाप्त हो जाएगा। Thank you.